व्याइब आदे वीडियो आप सबका सबकते मेरे को और नए वीडियो तो आज हम बात करें कि क्या होगा नेक्टिक के लिए निफ्टी बेन फिट इस टोक्स जो मुझे लगते अच्छे फटा फट सुरू करते आज की वीडियो तो सबसे पहले हम देए कि निफ्टी का नेक् देख सकते हो कि भाई पिछले भी मतलब सही कहा था मैंने करेक्शन तो आया लेकिन जितना करेक्शन आया उससे डबल ज्यादा पोजिटिव हो गया लेकिन जिन लोगोंने करेक्शन में बाय किया होगा उनके लिए बले-बले नेक्टिक की बोला था कि जो भी करेक्शन पहले बाय कीजिए फिट सेल कीजिए दूसरा चार्ट ने सिगनल दिया है कि यहां से अब ओवरबॉट हो गई है अब यहां से कितना ऊपर जाएगा वह चार्ट नहीं बोल रहा है लेकिन अब यह लेवल से आ गए जो भी स्टोक से निफ्टी के मतलब निफ्टी और जिस प्रफिट करता रहना है थोड़ा-थोड़ा करके एक साथ नहीं करना है थोड़ा-थोड़ा करना है उससाब से आप समझ लिए अब आते निफ्टी के विकली चाट पर विकली चाट को गईस वेल यहां पर आप देख सकते हो कि वह काफी ज़्यादा अच्छा है लेकिन मैं लिए उसकी वज़े से ज्यादा होगी कि सबने बेच के बेठे सबने सेल किया और और बाइंग आया फिर किसी को मौका नहीं दिया गेप अप कर दिया तो सब मैंने काफी टाइम पेले भी बोला दा कि जैसे पेनिक सेलिंग होता है फोड़ा सा डर के वज़े से सब सेल रहा व अब मुण गयवरत देखें तो जैसे मैंने अभी बोला कि यहां पर आप विक्ली चाट के भी सिगनल मिल गया है कि अब लोंग टॉंग के लिए भी करेक्शन आये रेड गेंडल्स बनें नीचे जाए तो बाइ करना है सेल नहीं करना है यह सोच कि मत तो कल भी नीचे जाए लेगिन और बाट की जो हमारी ज्यादा बाइंड की जो लाइन होती हो सेवेंटी है वहां तो काफी दूर है तो कोई दिक्कत नहीं है लोंग टर्म में उपर ही जाएगा अभी के लिए स्ट्रक्चर ऐसा दिख रहा है और मोमेंटम ऐसा है लेगिन जैसे मैंने बोला यहां दोस्तों को शेयर जो बेल ऐकन जरूर अब बात करते हैं गाइस बेंग निफ्टी की में इस सबसे पहले हम देखें के उसका सपोर्ड रेजिस्टंस मिलेगा अब बात करते हैं के डेली चाट की डेली चाट की माना दोगा वन वे ऊपर बीच बीच में करेक्शन्स ले रहा है काफी स्ट्रोंग यह रेड केंडल बन रहें लेकिन ओवर और मोमेंटम पूरा पोजिटिव है अब यहां से कुछ चीज़ आपको देखने के लिए जो है कि यहां पर अरूच्छाल पर आपको बेंग नुफ्टी के सेक्टर में प्रॉफिट गूप कर रहा है कि अगर गलती से करेक्शन आया जो मुझे दीख रहा है अगर से 30,000 के नीचे गया तो 36,000 को रंती आ जाएगा और मुझे लग रहा है अगर बाइचांस करेक्शन करें गाइस तो कॉंस्टंट ग्रिंटेंडल सेकंड विक भी अच्छी बात है जिन लोगों को प्रॉफिट हो रहा है फड़ा फड़ा बूक करते जहीं अब को चार्ट ने भी सिगनल गे दिया अगर अभी भी नहीं कर रहे तो बहुत ज्यादा लालच भी नुकसान कर रहे यह समझ की करिए जो भी करिए बात करें देख स्ट्रोंग मोमेंटम के साथ बाइंग सिगनल और जो पिछले भी गया था और वह अब काफी ज़्यादा बढ़ चुका है तो मैं कहूंगा यहां पर ओल्रोडी ट्रोंग बाइंग का सिगनल से लेकिन हर रेड केंडल पर पर श्टॉक है टाड़ा स्टील टाड़ा स्टिल लेने की वज़ा गए सिंपल सी यह कि यहां पे चाट में सिगनल दिया है क्रोसओवर का मुलब कि यह मोमेंटम के सब से काफी स्टॉंग हो गया है बाइन अपर चुनेटी है लेगिन हमें बाइख करना है किस लेवल पे त अब आपको स्कून पर मिल देंगे दूसरा अज के लिए हैं लेने की वज़ा गाइस सिंपल सी यह क्रेक्शन आएगा इसमें भी मैं मना नहीं कर रहा हूं और यह क्रेक्शन आए में कर सकते तो 400 के साथ बाय कर सकते हो टार्गेट और जो भी है आपको अब भी डिटेल पे सारी पर मिलेगी लेकिन करेक्शन आएगा और स्ट्रोंग करेक्शन आएगा क्योंकि यहां पर आरे से देखो तो ओवरबाउट में गई है तो जो लोग रिस्क ले सकते वही अभी इसमें ट्रेट करें हिंडल को मैं बाकि जो रिस्क लेना चाहते उनके लिए में कहूंगा सब्सक्राइब लेकिन सब्सक्राइब काफि अच्छा मोमेंटम दिया है और लास्ट सेशन में वेदानता में भी काफिर ज्यादा मोमेंट्स आए थी मुझे लगता ही एक और जो इसका सिंपल सा लास्ट रिस्टन सा बन रहा था जैसों का उसकी ऊपर आया है तो मैं कहूं सब्सक्राइब के साथ आप यहां पर बाइंग और देख सकते हो और वहां से टार्गेट और जो भी है वह भी आपको श्रम पर दिख रहे हो गए तो आज के लिए इतना ही फिर में लेगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जोड़े रही है और आप सब को एक हैपी एन्नेंग एस